हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel study and motivation with K two पर। शुरू करते हैं आज के टॉपिक से। History में हमारा आज का टॉपिक है ईसाई धर्म। आज हम ईसाई धर्म के जितने भी Important Questions बनते हैं exam के पॉइंट ऑफ व्यू से, उन सभी को डिस्कस करेंगे। इससे पहले जो मैंने इससे पहले मैंने बौद्ध धर्म, जैन धर्म, शैव धर्म और वैष्णव धर्म पर वीडियो बनाई है। अगर आपने नहीं देखी है तो नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, साथ ही बेल आइकन भी दबा दें ताकि आप नई ताकि आप मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं ईसाई धर्म के पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, ईसाई धर्म के पवित्र ग्रंथ ईसाई धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? तो ईसाई धर्म का पवित्र ग्रंथ है बाइबल, ठीक है। इसे इंजिल भी बोला जाता है। अगर exam में आपके पास ऑप्शन इंजिल हो बाइबल की जगह पर तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है, आपने इंजिल को भी सही आंसर कर देना है, ठीक है। तो आपको बता देती हूँ इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट, ताकि आप जो है एक ही जगह पर सारे पॉइंट को याद करने में आसानी रहे आपको, ठीक है। चलिए बता देते हैं कि जो बाइबल है वो दो भागों में डिवाइड है, जिसमें सबसे पहले है ओल्ड टेस्टामेंट और दूसरा है न्यू टेस्टामेंट। ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर क्या है, तो इसमें जो है यहूदियों यहूदियों के कर्मों तथा शिक्षाओं का उल्लेख मिलता है और इब्रानी भाषा में है, आप ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। जो ओल्ड टेस्टामेंट है वो इब्रानी भाषा में है और जो न्यू टेस्टामेंट है उसमें जो है ईसा के उपदेशों तथा कर्मों का उल्लेख का वर्णन किया गया है, ठीक है। और ये यूनानी भाषा में है, ठीक है। एक है इब्रानी में और दूसरी है यूनानी में, ये आप दोनों ध्यान रखिएगा भाषाओं का, ठीक है। और जो बाइबल है इसका Hindi में अनुवाद किया कैरी ने, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, ईसाई धर्म का पवित्र चिन्ह कौन सा है? तो ईसाई धर्म का पवित्र चिन्ह है क्रॉस, जो कि इस तरह से होता है, आपको पता ही होगा। अगला क्वेश्चन है, ईसाई धर्म के संस्थापक कौन थे? तो ईसाई धर्म के संस्थापक थे ईसा मसीह, जिनको यीशु यीशु मसीह भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ईसा मसीह का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो ईसा मसीह का जन्म चार ईस्वी में जेरूसलम के निकट बेथलेहम के एक गांव में हुआ था, ठीक है। और आप सभी जानते होंगे कि इन्हीं के जन्म दिवस के रूप में ही क्रिसमस डे मनाया जाता है, जो कि हर साल 25 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, ईसा मसीह के माता पिता का नाम क्या था? तो ईसा मसीह के माता का नाम था मेरी और पिता का नाम था जोसेफ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ईसा मसीह को ज्ञान की प्राप्ति कब और किसके द्वारा हुई? तो ईसा मसीह को ज्ञान की प्राप्ति जो है तीस वर्ष की आयु में हो गई थी और इन्हें जो ज्ञान प्राप्त हुआ वो हुआ यूहन्ना महात्मा के द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ईसा मसीह के पहले दो शिष्य कौन थे? ईसा मसीह के पहले दो शिष्य थे पीटर और एंड्रयूस। अगर आपसे पूछा जाए कि टोटल कितने शिष्य थे तो आप बोलेंगे बारह। ठीक है, और जो उनमें से जो पहले दो रहे वो थे पीटर और एंड्रयूस। अगला क्वेश्चन है, ईसाई धर्म के लोग ईश्वर को कितने रूप में मानते हैं? तो ईसाई धर्म के लोग जो हैं ईश्वर को तीन रूप में मानते हैं। कई बार इस तरह से भी पूछ लिया जाता है कि ईसाई धर्म के ईसाई धर्म के त्रितत्व कौन से हैं, तो आपको इस तरह से कंफ्यूज नहीं होना है। त्रितत्व रहे वो है ईश्वर पिता, ईश्वर पुत्र और ईश्वर पवित्र आत्मा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ईसा मसीह को सूली पर कब और किसने चढ़ाया था? तो ईसा मसीह को जो सूली पर चढ़ाया था वो चढ़ाया था उनतीस ईस्वी में तैंतीस वर्ष की आयु में। ठीक है, और जिन्होंने चढ़ाया था वो थे रोम के गवर्नर पोंटिस। ठीक है, और इन्हें जो है गोलगाथा में फांसी पर चढ़ाया गया। तो कई बार जगह का नाम भी पूछ लिया जाता है, तो आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, गोलगाथा में इन्हें सूली पर चढ़ाया गया था। अगला क्वेश्चन है, ईसाई किस दिवस को शोक दिवस के रूप में मनाते हैं? तो ये गुड फ्राइडे को जो है शोक दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि जो Yisu मसीह को जो सूली पर चढ़ाया गया था वो फ्राइडे को चढ़ाया गया था, यानी कि शुक्रवार को चढ़ाया गया था, इसीलिए इसे शोक दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ईसाई धर्म के लोग पूजा कहाँ करते हैं? तो आप सभी को पता होगा ईसाई धर्म के लोग जो है पूजा चर्च में करते हैं और चर्च के पुजारी या फिर मुखिया को जो है बिशप कहते हैं, ये आप ध्यान रखिएगा। और रोम में जो है इन्हें पोप कहा जाता है। जो पुजारी या मुखिया होते हैं चर्च के उन्हें रोम में पोप कहते हैं। ठीक है, और सबसे पहले जो पोप रहे या या फिर कह सकते हैं पुजारी रहे वो रहे संत पीटर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा चर्च कहाँ है? तो भारत का सबसे बड़ा चर्च है गोवा में, जिसका नाम है सी कैथीड्रल। ठीक है, अगर बात करें विश्व की तो विश्व का सबसे बड़ा चर्च है पीटर बेसिक बेसिलिका में, पीटर बेसिलिका है जो कि वेटिकन सिटी में है। ठीक है, आप भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से भी याद रखिएगा और विश्व के इससे भी याद रखिएगा जो सबसे बड़ा है। ठीक है, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, आपको पता होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा धर्म कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा धर्म है ईसाई धर्म। ठीक है, अगर बात की जाए तो दूसरा धर्म है दूसरा है मुस्लिम धर्म और तीसरा है हिंदू धर्म, ठीक है। अगर बात की जाए भारत की तो भारत में सबसे बड़ा धर्म है हिंदू धर्म, दूसरे नंबर पर है मुस्लिम धर्म और तीसरे पे है बौद्ध धर्म, ठीक है। कई बार ये सीक्वेंस में भी पूछ लिया जाता है तो आप इन्हें ध्यान रखिएगा। और बाकी भारत और विश्व के तौर पे तो आपको पता होना चाहिए कि सबसे बड़ा कौन सा है, ठीक है। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो इसे लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही सब्सक्राइब भी कर दें। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर लें। अगर आपको Hindi और History में से किसी की भी प्लेलिस्ट का लिंक चाहिए तो आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और साथ में आपको स्क्रीन के एंड में भी दिखाई दे रहा होगा, तो आप इस पर क्लिक करके डायरेक्ट जो है इनकी प्लेलिस्ट में जाके और भी टॉपिक्स को देख सकते हैं। तो so thank you for watching, मुस्कुराते रहें।